अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चालीस साल पुरानी recipe से gulab jamun जो कि मेरी अम्मी की है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ हम लेंगे दो चम्मच मैदा, एक कप मिल्क पाउडर। अब हम इसमें डालेंगे चुटकी भर बेकिंग सोडा। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबलस्पून घी। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टेबलस्पून मलाई। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक एग। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से गूंद लेंगे, अच्छे से गूंद के रख देंगे। ये देखिए, अब हमने इसको अच्छे से गूंद दिया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए रख देंगे। अब इसकी छोटी छोटी सी गोलियां बना लेंगे। बहुत छोटी सी बनानी है because baking soda की वजह से ये फूलेंगी। अब हम हमारा शीरा तैयार करते हैं। एक कप पानी में एक कप चीनी और अब उसको बॉयल होने के लिए रख देंगे। शीरे को अच्छे से बॉयल करना है कि चीनी उसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए हमारा शीरा बॉयल, हमने इनकी छोटी छोटी सी गोलियां बना ली थी। अब एक फ्राई पैन में ऑयल डालेंगे। इतना ऑयल डालेंगे कि हमारे gulab jamun बीच में पूरे डिप हो जाए। ये देखिए, अब हम इसको फ्राई करेंगे। हम इसको अच्छे से फ्राई करेंगे और लाइट ब्राउन सा हम इसका कलर लेंगे। ज़्यादा कलर नहीं लेंगे because ये जल जाएंगे। लाइट ब्राउन कलर इसका रखेंगे। देखिए हमारे gulab jamun तैयार हैं। अब हम इसको निकाल लेंगे, अच्छे से छानेंगे। अच्छे से छान के अब हम इसे अपने शीरे में डाल देंगे। ये देखिए, हमने इसे दस एक मिनट के लिए शीरे में रखा और अब इसे शीरे से निकाल के प्लेटिंग कर लेंगे। ये देखिए हमारे प्यारे से gulab jamun तैयार हैं और अब इसे आप अच्छे से सर्व कर सकते हैं। ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि ये बहुत मज़े की recipe है और मेरी अम्मी की बहुत फेवरेट recipe है। देखिए कितने सॉफ्ट हैं और कितने क्रिस्पी हैं।